मैं जिने बुलाना चाह रहा हूँ वो भी आपके दिलों पर राज करते हैं कुछ कहने की जरूरत ही नहीं है आप समुन के नाम से ही आपकी तालिया और आपकी वहवा पहुंच जाएगी रामपुर की परंपरा से रामपुर की रिवायत से ताहिर फराज सहब आपके एक बार जोड़ार कालियों के साथ ताहिर भाई रस्वात करिएगा और फराज चले चले भी आओ की पूर इसनाव अलेगों मनॲबर भई जहां भी हैं मैं दआ करता हूँ कि खेहर्या से हूँ और जहां भी हैं वह हमझे अज स्ञाधा दीया ज्रूब करें चुछ ऑमारी महफल के सद्र है तो हमारा ये तैज्जीभी और खलागी फरिजा है कि हम अपने सद्र से जाधा लें बारेल, उनकी इजादत तो खेर मिल ही जाएगी, गायबाना ही सही, लेकिन आपकी जो इजादत है, वो मुझे इस वक्त मिल जाए तो मैं पिर मेरा काम आसा है। नीम के रसमे मिला जब जहर, नीम के रसमे मिला जब जहर, मीठा हो गया। जूट उसने इसकदर बोला कि सचा हो गया। नीम के रसमे मिला जब जहर, मीठा हो गया। जूट उसने इसकदर बोला कि सचा हो गया। एक तक्रीर हुई यहां पर, अभी एक जो हमारा ये इवेंट है, बहुत ही खुबसूरत है। और बहुत से मकासित हल होते हैं। उस पर रोशनी डाली जा चुकी, मैं ज़्यादा बोलने का, ना मुझे हुनर आता है, ना कायल हूँ। लेकिन एक जो कहा गया, ओमज़ अच्छा लगा। हमारे मेहमान और हमारे आई थे रहा। उनके हवाले से मैं शियर सुनाता हूँ। नेम के रसमे मिला जब जहर मीठा हो गया, जोट उसने इसकदर बोला कि सच्चा हो गया। इतना उजला था लिबास लवज उस तक्रीर का, लोग थोड़ी देर को समझे सविरा हो गया। इतना उजला था लिबास लवज उस तक्रीर था, लोग थोड़ी देर को समझे सविरा हो गया। एक लवज है जो हमारी रिवायती शायरी में बहुत ही ज्यादर इस्तेमाल हुआ हमारे असादजा ने, हमारे बुजर्गों ने और लवज है रकीब, रकीब जो हमारे हिंदी नुई दोस्त बैठे हैं उनके लिए मैं अर्ज़ करना चाहूं कि रकीब उसको कहते हैं जिसको हम चाहें, कोई दूसरा भी उसी को चाहें, तो वो हम और आपस में दोनों रकीब कहलाएंगे। ठीक है ना? अब इस रकीब को इतना बुरा भला कहा हमारी उर्दू शायरी में और हमारे असाथजारे बुजर्गों ने, कि कोई गुंजाय छोड़ी नहीं है, लेकिन मैंने एक पहलू निकालनी कोशिश किया है, मैं अपने तमाम उन बुजर्गों से भी जाला चाहता हू इस शेयर को पढ़ने की, जो उस तमाम रिवायत शायरी के इतराम में यहां तश्रीफ फर्मा हैं, जो हमारे बुजर्गों ने एक असासी की शकल में छोड़ी है, और जिसकी किसी हद तक हम अमीन हैं, मैं उसको रिवायत को थोड़ा सा आग बढ़ानी कोशिश करता हूँ, इतना उजला था लिवास लफ उस तक्रीर का, लोग थोड़ी देर को समझे सवेरा हो गया, आग गले लग जा, मुबारक हो तुझे मेरे रखीम, आग गले लग जा, मुबारक हो तुझे मेरे रखीम, रखीम, कल तलग जो शखस मेरा था, भो तैरा आग, अगले लग जा, मुबारक हो तुझे मेरे रखीम, कल तलग जो शखस मेरा था, भो तेरा हो गया, और एक लफ़ को बरतनी की कोशिश है एक लफ़ है जो खो गया है कहीं लेकिन मैंने उसे फिर जिन्दा करने की कोशिश किया है एक चेहरा एक दरीचा एक नजर एक सर्द आ एक चेहरा एक दरीचा एक नजर एक सर्द आ उस गली से फिर हमारा पाउं फेरा हो गया एक चेहरा एक दरीचा एक नजर एक सर आ उस गली से फिर हमारा पाउ फिरा हो गया जूट उसने इस गदर बोला कि सच्चा हो गया ये सोचकर मैं उसके बराबर नहीं गया ये सोचकर मैं उसके बराबर नहीं गया दर्या के पास कोई समंदर नहीं गया यह सोचकर मैं उसके बराबर नहीं गया गरिया के पास कोई समंदर नहीं गया शायद सफर हमारा किसी दाइरे में है शायद सफर हमारा किसी दाइरे में है रस्ते से कोई मील का पत्थर नहीं गया शायद सफर हमारा किसी दाइरे में है रस्ते से कोई मील का पर्खर नहीं गया, कितने ही आस्मान धुआ होते देखकर, कितने ही आस्मान धुआ होते देखकर, मैं अपनी सथा से कभी उपर नहीं गया, अब ये शियर खास दोर से सुनाना है, जो गजल के मेरे यहां पर जिराए करने वाले हज़रात बैठे हैं, मैं अपनी सथा से कभी उपर नहीं गया, उसका खुलूस, उसकी वफा, उसकी बेरुखी, उसका खुलूस, उसकी वफा, उसकी बेरुखी, मैं उसके घर के पास गया, घर नहीं गया, वो इस पे मुतमईन है, के दस्तार बच गई, वो इस पे मुतमईन है, के दस्तार बच गई, मुझको मलाल है के मेरा सर नहीं गया, वो इस पे मुतमईन है, के दस्तार बच गई, वो इस पे मुतमईन है, के दस्तार बच गई, मुझको मलाल है के मेरा सर नहीं गया, उसका खुलूस, उसकी वफा, उसकी बेरुखी, मैं उसके घर के पास गया, घर नहीं गया, एक गजल बिल्कुल ताजा बाटाजा है, और ज्यादा वक्त कुँके नहीं है, और इशारा काफी होता है, तो मैं एक छोड़ी सी गजल तरणन्म से पांपे जाए, इतना भी करण का, कोई कम तो नहीं है, इतना भी करम उनका कोई कम तो नहीं है इतना भी करम उनका कोई कम तो नहीं है जंते के वो पूछे हैं कोई हम तो नहीं है अच्छा है इतना भी करम उनका कोई कम तो नहीं है गम दे के वो पूछे हैं कोई गम तो नहीं है नक्षा जो मुझे खुल्द में दिखलाया गया था नक्षा जो मुझे खुल्द में दिखलाया गया था ऐसा ही बे आलम ये वो आलम तो नहीं है नक्षा जो मुझे खुल्द में दिखलाया गया था ऐसा ही बे आलम ये वो आलम तो नहीं है जो रिवायती खजल है जो अब धीरे धीरे मुझेता हूं कि हमारे मुझारे के स्टेज्ट से रुखसत हो चुकी है या हुआ चाहती है मेरी कोशिश कभी कभी ये भी होती है कि उस रिवायत को भी आगे बढ़ाने की जसारत पर बे शाय धर मैं कुक्शिश करो रहा हो वाइए हालात मेरे इन दिन पेजीता बहुत है हैं क्या साधा है रिवाहा वाहा खालात मेरे इन दिन पेजीता बहुत हैं जुल्फों में कहीं तेरी कोई खम तो नहीं है जुल्फों में कहीं तेरी कोई खम तो नहीं है सीने से हटाता ही नहीं हाथ वो लड़का सीने से हटाता ही नहीं हाथ वो लड़का और देखो तो सही दिल में वो ही गम तो नहीं है देखो तो सही दिने वही खम तो नहीं है हालात मेरे इन दिनों पेचीदा बहुत है जुल्फों में कहीं तेरी कोई खम तो नहीं है चल मान लिया तेरा तेरा कोई दोश नहीं था चल मान लिया तेरा कोई दोश नहीं था चल्मान लिया तेरा कोई दोश नहीं था हलाक दलीलों में तेरी दम तो नहीं है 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 बाबाब तेरी दम तो नहीं है जिंदाबाद ताहिर भाई आखरी शेयर कुबाल सा वाबाब अर्मा सुनाइए खाय जा रहा है आए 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 महनत लगे है आला की दलीलों में तेरे ताहिर भाई तरी दम भाई है ए वजल चोड़ी से माग निर अपने मंद से सना रहे हैं पहले एक छोड़ी सी घजल सुनाने पर एए वजल मुझे सुनाने दीजिए बहले भाई वह सारी माग एक बहुत हुसरत आप पर लोगे वागे डर्रेश ओनाद आए नहीं मैं जाओंगा निया आप बहुत खुर्सूरत है और आप लोगों की समाते बहुत बेदार हैं जब इख्बाल अशर ने गजले सुनाई तो आप ने यकीन जानी और हक अदा किया उनकी शैरी को और उनकी जो शैरी की देहदारियां थी और जो लुट्वाया मुझे हमें सब को और आपको भी तो मुशा शाम गम तुझसे जो डर जाते हैं शाम गम तुझसे जो डर जाते हैं शब गुजर जाए तो घर जाए यू नुमाया है तेरे कुजे में हम जुकाए हुए सर जाए तो हम जुकाए सर जाते हैं अब अना का भी हमें पास नहीं अब अना का भी हमें पास नहीं वो बुलाते नहीं पर जाए वो बुलाते नहीं पर जाते हैं शाम गम तुझसे जो डर जाते हैं शब गुजर जाए तो घर जाते हैं वक्ते रुखसत उन्हें रुखसत करने वक्ते रुखसत उन्हें रुखसत करने वक्ते रुखसत उन्हें रुखसत करने हम भी ताहत नजर जाते हैं वहादी बढ़िया वाँ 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 शेवं भी ताहते नजर जाते हैं वक्ते रुखसत उन्हें रुखसत करने हम भी ताहत नजर जाते हैं याद करते नहीं जिस दिन तुझे हम याद करते नहीं जिस दिन तुझे हम अपनी नजरों से उतर जाते हैं याद करते नहीं जिस दिन तुझे हम याद करते नहीं जिस दिन तुझे हम अपनी नजरों से उतर जाते हैं अपनी नजरों से उतर जाते हैं वक्त से वक्त से पूछ रहा है कोई वक्त से पूछ रहा है कोई वक्त से वक्त से पूछ रहा है कोई वक्त से वक्त से पूछ रहा है वक्त से पूछ रहा है कोई वक्त से पूछ पूछ रहा है कोई जखम क्या वाकई भर जाते हैं जखम क्या वाकई भर जाते हैं आकरी शेर है मैं अक्सर ये शेर को पढ़ने से कब एक बात अर्ज करता हूँ कि अक्सर ये लोगों को कोई एक मिस्रा ये शेर जिन्दा रखता है जो शायरी हो चुकी असाद्जा ने कर ली हम कोशिश भी करें तो उसकी धूल तक नहीं पहुंच सकते लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि कोशिश नहीं की जाए तो मुझे पता नहीं क्यों ऐसा गुमान होता है मुझे ऐसा कुछ एहसा होता है कि मेरे मरने के बार प्रियों अगर कोई मेरा शेर आपके जहन में या कहीं रहे जाएगा तो शायद वो यह शेर हो सकता है आमें जख्म क्या वाकई भर जाते हैं हरिश एक लफसे में ताप को उसके माने पीछा करना बैटनीजी बाता नहीं तो करता है जिंदगी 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 तेरे ताकब में हम जिंदगी तेरे ताकब में हम जिन्दगी तेरे ताकबू में हम इतना चलते हैं कि मर जाओं जिन्दाबाद तक बहुत इतना चिलते हैं जिन्दगी तेरे ताकब में हम, इतना चलते हैं के मर जाते हैं, इतना चलते हैं के मर जाते हैं और आप लोगों के समातों की ये नजर, क्योंकि अभी कभी आपका जड़ा सा मूड इदर दर होता है, तो अल्ला खैर की आवाज में कलती हैं, मुझको तनकीद भरी लगती है मुझको तनकीद भरी लगती है, आप तो हद से कुझत जाएं मुझको तनकीद भरी लगती है, आप तो हद से किये, मैं हर बार जब भी पंद्रे अगस पर प्राइमिस्टर भूलेंगे, हर बार याद करूमाईश वो बहुत खुबसर सुना दा हूँ, अच्छा देखिए यह इन दो नजबों की मुझे फरमाईश है, मेरे लिए हुकम है, एक तो वो है जो किसी की तारीफ में मैंने कही है, और दूसरी नजब वो है जिसको मैं अबाजत की तरह पढ़ता हूँ, तो मैं पहले हैं, वो एक वो बहुत खुमसरत सुना दा पिछली साल वाले बच्चे जमाँ हो, अच्छा जबी चाहिए, ठीक है, मैं पढ़ देता हूँ, असल में देखिए, क्या होता है, जो पीछे सुनके जाते हैं, वो अगले वालों को यह कह के लेके आते हैं, यह चल ले, यह नजब चल ले, त पड़ता है, तो वो अपने हैं, जहनी सदे के हSab से उसका मतलब Ajax करता है, लेकिन उसी शेर को अगर कोई सूफी पढ़ता है, क्यो यह लाला, कोई साहिब دिल सुनता है, पड़ता है, तो उसके माणा बुदल जाते हैं, स्लिव टुदी बजरुग जिसकी बहुत फर्माइश है, मैं जुनाता हूँ जो कह दूं मुहबध है तू मुझे को खुदारा गलत मत समभ माध मुझे भाए तू मुझे ढamiento लिए खुदूरत है कि आपके बाली है नहीं है याकिन वानियिएक व्हुरत आङ्मिया उतना कुदूरत अंचाल Nicholas और उतना ही जहीन और चालाग मार्केटिंग करने वाला आदम है अभी तो इसी मामले में उलजगिया थोड़ा सा कि ये होना क्या है आएना मुस्तक्विल में होगा क्या यहां पर दुना सा फसा होगा है मामला में बजला है वरना बहुत ही जहीन मैं तो ओद मिधा वरना बहुत ही जहीन मैं तो फैन हो इनका बार रहल मेरे छोटे भाई हैं बगर मैंनका फैन हूँ है भूलोग की डानी ये बाहे तुम्हारि है खमोश जादू की जानी निगा है तुम्हारि चैना वात Tun?" हैं खामोश जादू निगाहें तुमारी जो काटे हो सब अपने दामन में रख लूँ सजाओं मैं कलियों से राहें तुमारी हैं खामोश जादू निगाहें तुमारी जो काटे हो सब अपने दामन में रख लूँ सजाओं मैं कलियों से राहें तुमारी नजर से जमाने की खुद को बचाना किसी और से देखो दिल ना लगाना के मेरी अमानत हो तुमारी बहुत खूब सूरत हो तुमारी बहुत खूब सूरत हो तुम बहुत खूब सूरत हो तुम है चहरा तुम्हारा कि दिन है सुनहरा और उस पर ये काली घटाओं का पहरा है चहरा तुम्हारा कि दिन है सुनहरा और उस पर ये काली घटाओं का पहरा और उस पर ये काली घटाओं का पहरा गुलावों से नाजक महकता बदन है ये लब है तुम्हारे के खिलता चमन है बिखेरो जो जलुफे तो शर्माए बादल ये जाहिद भी देखे तो हो जाए बागल वो पाकी जामूरत हो तुम बहुत खूब सूरत हो तुम्हारे कभी मैं जो कह दूं मुहाबत है तुमसे तो मुझे को खुदारा गलत मत समझना के मेरी जुरूरत होतुम्हारे का अना जी हो पाक 먹어 आखरी बन जो इस पूरे गीत का लूप लुबाभ है पेश करता हूं ह। इस है कि जो लोग पहले बार सुन रहे हैं वो तबच्च्छ रखे हैं और मेरे लफ्जों को साथ सफर करते सा ज्यादा उनको खुब्सूरत इसास के साथ जुड़ेंगे जो बनके कली मुस्कुराती है अकसर शब हिज्र में जो रुलाती है अकसर जो बनके कली मुस्कुराती है अकसर जो बनके कली मुस्कुराती है अकसर मेरी दुदारिश है मेरा जीच आता कि मैं वो पेश करीदू आच मैं एकसर कहता हूं कि यह नजम मैं लगवग पिष्ले था साल से पड़ता हूं 15 साल अंप 15 साल से अप सुन रहे हैं यहीं मैं 10 साल से पड़ता हूं क्या हुदा है कि जब इस तरह के जिस तरह के बाकिया से आजकल उसमें एक एक लम्हा एक गंड़ा लगता है तो आपका तज्जिया सही है मैं अर्सी करना चाहरा था कि मैं इसको पढ़ रहा हूं और बस खाली पढ़ ही रहा हूं और बहुत से लोगों के मामलाद जो हैं वो इस नजम के हावाले से ठीक हो जाते हैं इस वक्त मेरा ची चाहता है कि आफ़ आप मैं तुम्हें ये नजम पेश कर दूँ और तुम किसी को ये सुना दो भेश दो ताके लागरे हमें वलीमा खाने का जो है नौकर बली आफ़ आफ़ मैं सुना हूं ये मुझ को खुदारा गलत मत समझें के मेरी जुरूरत हो तुम बहुत खुब सूरत हो तुम जो बनके कली मुस्कुराती है अक्सर शब हिजिर में जो रुलाती है अक्सर जो बनके कली मुस्कुराती है अक्सर शब हिजिर में जो रुलाती है अक्सर जो लम्हों ही लम्हों में दुनिया बदलते जो शायर को दे जाए पहलू घजल के वाँ छुपाना जो चाहे छुपाई न जाए भुलाना जो चाहे लुलाई न जाए वो पहली मुहाबत हो था बहुत खुब सुरत है तुम से तो मुझको खुदारा घलत मत समझना के मेरी जुरूरत हो तुम बहुत खुब सुरत बहुत खुब सुरत बहुत शुक्रिया मुझक। थालना मुझक। देखिए मैं मैं हाजूर्द हो गया हूं लेकि इसलिए कि मैंने कुछ ज्यादा पड़ दिया मुझे ऐसा लग रहा है जो वक्त है मैंने से जादा वक्त ले लिया तो आप हां मुझे ठीक लग रहा है कि लोगो नहीं लग रहा है आपकी फर्माइश है तो मैं वो उसके दो बंद सुना देता हूं लेकिन मुझे मैं अब सुन ले अरे इतनी दिर में तीसरा हो भी जाता याँ चलिए मैं मैं पेश की देता हूं एक बात मैं हाद जोड़ करना चाहता हूं देखिए यह मौज़ू ऐसा है बड़ा सेंसेटी मौज़ू है यह मेरे नजदीक और आपके नजदीक भी है इस मौज़ू के बहुत सी शायरी हुई है मुनवग और राना ने बहुत अशार कहे हैं इस रिष्टे की बन्याद बना के और इसके मुकर्दस रिष्टे को एहमियत देते हुए चराप से चराप चलता है मुझे तसलीम है कि मुनवग और आना ने पहले से शेयर गाना शुरू किये मेरी यह जो नजद्मिया मेरा गीत है यह उसके बात हुआ है लेकिन यह अस करता हूं इसको अबादत की तरह मैं पढ़ता हूं और आप अबादत की तरह सुनते हैं यही इसका हासिल है और कुछ गह नहीं है अंबर की यह उंचाई धरते की यह गहराई तेरी में है समाइए हिंदी के हमारे दोस्टी बेटे हैं उर्दू के भी हमारे समय तेशिफ रखते हैं ये गीट ये नजव ऐसी है जो बिला तफरीज मजब मिल्लग सब के लिए है क्योंकि ये रिष्टा ऐसा है कि हम तो अश्रफ मखलुकात हैं ये चरिंद और परिंद को भी रिष्टा अंबर की ये उँचाई धर्ती की ये गहराई सागर की ये गहराई तेरे मन में है समाई माई तेरा मन अमर्त का प्याला तेरा मन अमर्त का प्याला ये ही काब ये ही शिवाला तेरा मन अमर्त का प्याला ये ही काब ये ही शिवाला तेरी मंदा जीवन दाए माई जी चाहे क्यों तेरे साथ रहूं मैं बन के तेरा हम जोली तेरे हाथ ना चुप जाओं जी चाहे क्यों तेरे साथ रहूं मैं बन के तेरा हम जोली तेरे हाथ ना आओं जुप जाओं जी चाहे क्यों तेरे साथ रहूं परियों की कहानी सुना के कोई मीठी लोरी का के कर दे सपने सुक्दाए माई अया है, तो जो सच्चा सच्छा वैसूस किया, वो लिख गया, लिखा नहीं, लिख गया संसार के ताने बाने से, घबराता है मन मेरा संसार के ताने बाने से घबराता है मन मेरा इन जुटे रिष्टे नातों में बस प्यार है सच्चा तेरा संसार के ताने बाने से घबराता है मन मेरा इन जुटे रिष्टे नातों में बस प्यार है सच्चा तेरा सब दुख सुख में ढल जाएं तेरी बाहें जो मिल जाएं तेरी बाहें जो मिल जाएं मिल जाएं मुझे खुदाई माई बोलाएं बहुत अच्छे हैं आफ्री बंद हाँ आफ्री बंद है लेकिन शायद उससे पहले एक मेरा जाती मौमला है जाती मेरा तजरुबा को मैं शेयर करता हूँ आपके साथ जाडे की थन्डी रातों में जब देर से मैं घर वाओं वाँ जाने की ठंडी रातों में, जब देर से मैं घर आओं, हलकी सी दस्तक परवपनी, तुझे जागता हुआ मैं पाओं, तुझे जागता हुआ मैं पाओं, सर्दी सिठ ठर्दी जाए, ठंडा विस्तर अपनाए, मुझे दे के गर्म रजाए, पाओं, पाओं, तेरा मन मिरत का प्याला, यही कावा, यही सिवाला, तेरी ममता जीवन दाए, माओं, तुमाओं, आखनी बंदने, अब आकरी बंद है और वो बिल्कुर इसी एसास के साथ है कि मेरे एसास और आपका एसास अगर हम आहंग ना हुए तो ये गीत लिखना और इसका पढ़ना सब फिजूल है हाँ इतना जरूर अर्स करूंगा कि इस गीत को सुनने के बाद अगर आप हजरायत में से कोई एक पिर कोई शरारत हो मुझ से नाराज करूं नाराज करूँ फिर तुझको फिर कोई शरारत हो मुझसे नाराज करूँ फिर तुझको नाराज करूँ फिर तुझको फिर गालु पे थपी मार के तू सीरे से लगा ले मुझको सीरे से लगा ले मुझको फिर कोई शरारत हो मुझे से नाराज करूँ फिर तुझ को फिर गाल पे तपे मार के तू सीने से लगा ले मुझे को सीने से लगा ले मुझे को बच्पन की प्यास बुचादे अपने हाथों से खिला दे पलू में बंधी मिठाई निहीं रिली जो आुटी भुख क्वार जोल्व ठील्ट भाज भाज मेश्य कोत्से थाद़ का आद़नी।